हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? स्वागत है आपका मेरे इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज हम कक्षा सात का टॉपिक पढ़ेंगे, विद्युत धारा एवं इसके प्रभाव, जो कि पार्ट नंबर चौदह है। दोस्तों, इससे पहले हम कक्षा छः का विद्युत धारा का टॉपिक पढ़ चुके हैं। उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप वहां जाके वो वीडियो देख सकते हैं। दोस्तों, आज हम बात करेंगे विद्युत धारा जो प्रवाहित होती है वो विद्युत परिपथ के अंदर प्रवाहित होती है। और विद्युत परिपथ किन किन से मिलकर बनता है? सेल से, तार से, और एक स्विच होता है, एक बल्ब होता है, इनसे मिलकर विद्युत परिपथ बना रहता है। तो विद्युत परिपथ में विभिन्न अवयवों से मिलकर बना हुआ रहता है। जो अवयव हैं सेल, विद्युत बल्ब, स्विच, बैटरी और संयोजी तार। तो सबसे पहले बात करते हैं कि ये विद्युत परिपथ में जो ये अवयव होते हैं इनके चिन्ह क्या होते हैं। तो जैसा कि आपको चित्र में देख पा रहे हैं कि विद्युत सेल जो होता है उसमें एक सिरा धनात्मक दूसरा ऋणात्मक होता है। धनात्मक सिरे को हम बड़ी लाइन से प्रदर्शित करते हैं और ऋणात्मक सिरे को हम छोटी लाइन से प्रदर्शित करते हैं। तो इसका चिन्ह बन ऐसा बनता है। विद्युत बल्ब जो होता है वो आप सब जानते हैं, इसके अंदर एक तंतु होता है जिसके अंदर धारा प्रवाहित होने पर वो प्रकाशित होता है। और इसी प्रकार से उसका जो चिन्ह होता है वो आप देख सकते हैं, गोला बना के उसके अंदर तंतु का चिन्ह बनाया गया है। स्विच की बात करें, स्विच ऑन स्थिति में होगा तो वो दो बिंदुओं के बीच में आड़ी डंडी होगी, और अगर स्विच ऑफ स्थिति में होगा तो दो बिंदुओं के बीच में खड़ी उस खड़ी स्थिति होगी। इसी प्रकार से दो या दो से अधिक सेलों को अगर हम जोड़ें तो वो बैटरी बन जाती है। तो अगर हमें बैटरी बनानी है तो दो या दो से अधिक सिरों को जोड़ना पड़ेगा, और उसके लिए धनात्मक सिरे को ऋणात्मक सिरे से और ऋणात्मक सिरे को धनात्मक सिरे से जोड़ना पड़ेगा। और हमारे पास कई सारे बैटरी के सॉकेट्स भी अवेलेबल हैं। इसी तरीके से संयोजित तार को हम विद्युत परिपथ में एक लाइन के द्वारा प्रदर्शित करते हैं। जैसे ऊपर परिपथ दर्शाया गया है जिसमें एक बैटरी है, एक बल्ब है, एक पिन है, उसमें हम पिन को स्विच मानते हैं। बैट तो जो पिन है उस पर उसको हम बंद कर देंगे तो धारा प्रवाहित होगी। इस प्रकार से हम बंद परिपथ को स्विच की बंद पोजीशन में ही शो कर सकते हैं, बंद स्विच में धारा प्रवाहित नहीं होगी। अब हम बात करते हैं खुले परिपथ की, जिसमें हमारे पास जो स्विच है उसको हमने खुली पोजीशन में रखा है। यहाँ पे देखिए, जब ये स्विच खुली पोजीशन में है तो जो हमारा परिपथ है उसके अंदर से धारा प्रवाहित नहीं होगी। ध्यान रखिए कि धारा हमेशा जो बैटरी का धनात्मक सिरा होता है, जहाँ सेल लगा होता है, सेल का धनात्मक सिरा है, उससे लेकर ऋणात्मक सिरे की ओर प्रवाहित होती है। और ये विद्युत धारा प्रवाहित होने के कारण बल्ब के अंदर जो फिलामेंट होता है वो जलता है और जलने के कारण वो रोशनी देता है और रोशनी के कारण हम वस्तुएँ देख पाते हैं। अब अगर ये मान लो कि इस बल्ब के अंदर जो ये फिलामेंट है या तंतु है जिसको बोल रहे हैं, अगर वो ब्रेक हो जाए तो क्या होगा? तो विद्युत परिपथ के अंदर धारा प्रवाहित होना बंद हो जाएगी और धारा प्रवाहित नहीं होगी तो विद्युत परिपथ का स्विच ऑन होने की, स्विच अगर ऑन भी है तो भी अपने बल्ब नहीं जलेगा, क्योंकि धारा जो है उस बल्ब के तंतु के अंदर होती हुई ही जलती हैं। अब दोस्तों आपको क्या ध्यान रखना, आपको ये ध्यान रखना है कि जब भी आप विद्युत परिपथ में काम कर रहे हैं तो बेड छोटे सेल तो ज़्यादा धारा प्रवाहित नहीं होती छोटे सेल से तो, लेकिन आप ये ध्यान रखिए कि जब आप बिजली के सॉकेट के साथ काम कर रहे हैं या बिजली के उपकरणों के साथ काम कर रहे हैं, बिजली के हीटर के साथ कार्य कर रहे हैं, फ्रिज के साथ कार्य कर रहे हैं या फिर कोई भी बिजली के उपकरणों के साथ कार्य कर रहे हैं तो सावधानी बरतें, आपको करंट लग सकता है क्योंकि आपका शरीर विद्युत धारा का सुचालक होता है। अब हम बात करेंगे विद्युत धारा के तापीय प्रभाव की। आपने अक्सर ये देखा होगा कि जब बहुत जब बल्ब बहुत देर तक जल जाता है, जलने लगता है तो वो गर्म हो जाता है। क्यों गर्म हो जाता है? क्योंकि विद्युत धारा का उपयोग बहुत हद तक बल्ब के द्वारा होता है और उसके अंदर जो तंतु होता है वो इस पदार्थ का बना हुआ रहता है कि वो गर्म हो जाता है, गर्म होके ऊष्मा ऊर्जा, ऊष्मा को बाहर निकाल देता है। तो इस तरीके से इसे विद्युत का तापीय प्रभाव कहते हैं। तो विद्युत हीटर में, विद्युत हीटर आपने देखा होगा उसके चारों तरफ जो तार होता है वो कुंडलीनुमा शेप में होता है, जिसको विद्युत का तापे तापीय अवयव कहते हैं। किसी तार में उत्पन्न हुई ऊष्मा का परिमाण उस तार के पदार्थ पर निर्भर करता है। तो किसी तार में जितनी भी ऊष्मा बन रही है उसका मान तार के पदार्थ पर निर्भर करता है। बल्ब से ऊष्मीय ऊर्जा बाहर निकलती है। अब आप जानते हैं बल्ब से ऊष्मीय ऊर्जा बाहर निकलती है, वह अवांछनीय होती है, यानी उसकी हमको ज़रूरत नहीं होती, इसलिए जो ऊर्जा है वो पूरी तरीके से सदुपयोग नहीं हो पाता। तो बल्ब की जगह हम क्या उपयोग में लें? तो बल्ब की जगह हम सी एफ एल उपयोग में ले सकते हैं। सी एफ एल जो होते हैं वो उसके अंदर गैस भरी हुई रहती है और वो अच्छी कम विद्युत खर्च के साथ अच्छी एनर्जी सेविंग कर पाता है। और विद्युत फ्यूज जो होते हैं ऐसे वायर होते हैं जिनमें विद्युत धारा प्रवाहित होने पर वो टूट जाते हैं। तो विद्युत फ्यूज जो होते हैं वो बेलनाकार शेप में होते हैं और घरों में जब अत्यधिक धारा, विद्युत धारा प्रवाहित होती है, जब शॉर्ट सर्किट हो जाता है, जब दो तार आपस में टच हो जाते हैं, उस केस में जो ज़्यादा लोडिंग हो जाती हैं उसके कारण से विद्युत फ्यूज़ जो होते हैं उनमें उनके लगाने के कारण सारी धारा विद्युत फ्यूज के थ्रू प्रवाहित हो जाती है, जिससे विद्युत के जो उपकरण होते हैं जैसे टीवी है, फ्रिज है, कूलर है या फिर हमारा अपनी प्रेस है या फिर माइक्रोवेव ओवन है, ये सब बच जाते हैं। तो इस तरीके से हमने विद्युत धारा का तापीय प्रभाव पढ़ा। ये वीडियो आपको कैसा लगा ज़रूर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में बताएं और इस चैनल को ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें। Thank you, thank you very much.